यूपी के साथ साथ उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर में एक बार फिर से बीजेपी की सरकार बनेगी। जी हां, अगले साल पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनावों को लेकर एक सर्वे सामने आया है। एबीपी सी वोटर के सर्वे में यूपी, पंजाब, उत्तराखंड और गोवा और मणिपुर में किसकी सरकार बनने के आसार है, यह बताया गया है। सर्वे के मुताबिक अगर आज चुनाव हो जाए तो यूपी में बीजेपी वापसी करेगी। वहीं पंजाब में कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी होगी, लेकिन बहुमत से दूर रहेगी। इसके अलावा उत्तराखंड, गोवा, मणिपुर में बीजेपी की सरकार वापसी कर सकती है या फिर सबसे बड़ी पार्टी बनेगी। उत्तर प्रदेश की बात करें तो राज्य में कुल 403 सीटें हैं। सर्वे के मुताबिक यहां फिर से बीजेपी की सरकार बन सकती है। वहीं समाजवादी पार्टी और उसके गठबंधन वाले दल दूसरे नंबर पर आ सकते हैं। बता दें कि यूपी में सपा ने ओम प्रकाश राजभर के साथ गठबंधन किया है। ऐसे में अगर उत्तर प्रदेश की नजर डालें तो यहां पर बीजेपी 213 से 221 सीटें जीत सकती है, तो सपा के खाते में एक सौ बावन से 160 सीटें आ सकती है। वहीं बीएसपी के खाते में 16 से 20 तो कांग्रेस 6 से 10 तक ही सिमट कर रह जाएगी। इसके अलावा 2 से 6 तक अन्य विधायक जीत सकते हैं। सर्वे के मुताबिक अगर आज चुनाव हो जाए तो बीजेपी को सीटों का नुकसान जरूर होगा, लेकिन वह सत्ता में वापसी कर लेगी। 2017 में जो चुनाव हुआ था उसमें बीजेपी को 325 सीटें मिली थी। यूपी के सर्वे में एक अन्य बात निकलकर सामने आई है, वह यह है कि ओवैसी की एआईएमआईएम और केजरीवाल की आम आदमी पार्टी फिलहाल कहीं भी नजर नहीं आ रही है। वहीं पंजाब के सर्वे के मुताबिक कांग्रेस पार्टी यहां वापसी कर सकती है, वहीं आम आदमी पार्टी भी उसे कड़ी टक्कर देगी। दूसरी ओर किसान आंदोलन का असर भी यहां पर देखा जा सकता है, जिसमें बीजेपी को नुकसान होगा। ऐसे में पंजाब में कुल 117 सीटें हैं, जिसमें कांग्रेस 42 से 50 सीटें जीत सकती है। अकाली दल 16 से 24 सीटें, आप सैंतालीस से तिरपन सीटें और बीजेपी एक या दो सीट ही जीतती हुई दिखाई दे रही है। इसके अलावा अन्य के खाते में यहां पर एक सीट जाती हुई सी वोटर सर्वे ने दिखाई है। इसके अलावा उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर में बीजेपी वापसी कर सकती है। सर्वे के मुताबिक उत्तराखंड में कुल 70 में से कांग्रेस को 30 से 40, बीजेपी को 36 से 40, आम आदमी पार्टी को एक या दो सीट या अन्य को एक सीट मिल सकती है। वहीं गोवा की कुल 40 सीटों में से बीजेपी 19 से 23, कांग्रेस को 2 से 6, आम आदमी पार्टी को 3 से 7 और अन्य को 8 से 12 सीटें मिल सकती है। वहीं मणिपुर की बात करें तो कुल यहां पर 60 सीटें हैं, जिनमें बीजेपी को 25 से 29 सीटें मिल सकती है, कांग्रेस को 20 से 24 सीटें, तो एनपीएफ को 4 से 8 और अन्य को 3 से 7 सीटें मिल सकती है। ऐसे में आपका इस सर्वे पर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। वहीं राजनीति से जुड़ी और चुनावों से जुड़ी खबरों को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।